अगर जा रहे हैं परचेश करने न्यू कार तो here are the top 5 best high mileage petrol cars in India 2023 along with their full feature details first of all बात करें तो यहां पर first गाड़ी है मारुती सुजू की सेलेरियो प्राइज की बात करें तो 5.59 लाग से इसका प्राइज स्टार्ट होता है जो 6.67 लाग तक जाता है इंजन की बात करें तो 1.0 लीटर का K10B 3-cylinder petrol इंजन मिलता है पावर की बात करें तो 68 PS की पावर 6,100 RPM पर मिलती है टॉर्क मिलता है 90 NM का 3500 RPM पर फ्यूल एफिसेंसी यानि माइलेज की बात करें तो 26.68 केम पेल का शांदार माइलेज देती है पैट्रॉल आप्संस में हलाकि CNG में भी इसका विकल्प एवेलेबल होता है और जो और भी ज़्यादा शांदार माइलेज देता है एप्रोक 34 तक का बात करें नेक्स्ट फीचर्स की तो मारुती सुजू की सलिरियों में डियूल एयर बैक्स, ABS with EBD, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, LED DRLs, टच स्क्रीन इंफो टैंडमेंट सिस्टम with Android Auto and Apple CarPlay और सेकेंड डंबर पर है मारुती सुजू की वेगनार प्राइस की बात करें 5.46 लाग से 7.26 लाग इंजन 1.0 लिटर के 10B पावर की बात करें 68 PS की पावर 6,100 RPM पर 90 NM का टॉर्क मिलता है 3500 RPM पर बात करें Fuel Efficiency की तो 25.19 KM पिल का मालेज देती है मारुती वेगनार फीचर्स की बात करें तो Jewel Airbag, ABS with EBD, Reverse Parking Sensors, LED DRLs, टच स्क्रीन इंफो टैंडमेंट सिस्टम with Android Auto and Apple CarPlay, Automatic Climate Control, Keyless Entry and Go थर्ड नंबर पर है मारुती सुजू की Swift प्राइस की बात करें 6.56 लाग से 9.83 लाग इंजन आता है 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पैट्रॉल इंजन पावर आती है 83 PS की 6,000 RPM पर टॉर्क की बात करें 139 लाग का टॉर्क मिलता है 4400 RPM पर फ्यूल एफिसेंसी 22.94 के अम्पेल और अब Swift भी आपको CNG विकल्प में मिल जाती है पीचर्स की बात करें Dual Airbag, ABS with EBD, Reverse Parking Sensors, LED DRLs, Touchscreen Infotainment System with Android Auto and Apple CarPlay, Automatic Climate Control, Keyless Entry and Go फोर्थ नंबर पर है Hyundai की Grand i10 Neos प्राइस की बात करें 5.79 लाग से लेकर 8.69 लाग इंजन आता है 1.2 लीटर का कापा 4 सिलेंडर पैटरॉल इंजन पावर आती है 83 PS की 6,000 RPM पर टॉर्क की बात करें 130 NM का टॉर्क मिलता है 4,000 RPM पर फ्यूल एफिसेंसी की बात करें तो 23.4 के अम्पेल फीचर्स की बात करें Dual Airbag, ABS with EBD, Reverse Parking Sensors, LED DRLs टची स्क्रीन Infotainment System with Android Auto and Apple CarPlay Automatic Climate Control, Keyless Entry and Go फिफ्ट नंबर पर है Tata Motors की Entry Level Hatchback Tata Tiago कीमत की बात करें 5.59 लाख दिलेकर 7.20 लाख इंजन की बात करें 1.2 लीटर का Rivertron का पैट्रॉल इंजन पावर की बात करें 86 PS पावर 6,000 RPM पर टॉर्क आता है 113 NM का 3500 RPM पर फ्यूल इफिसेंसी की बात करें तो 23.2 के MPL फीचर्स की बात करें तो ड्यूल एर बैग, ABS with EBD रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, LED DRLs टच स्क्रीन Infotainment System with Android Auto and Apple CarPlay Automatic Climate Control, Keyless Entry और सबसे बड़ी बात है कि Entry Level की Tata की सहेच बैक में आपको 4 Star की GN के प्रमानित सेफटी भी मिलती है तो सेफटी, कमफर्ट और फीचर्स के साथ पावर के लिए आप Tata Tiago को भी देख सकते हैं और इसके बाद 6 नंबर पर है मारुती सुजू की Alto K10 इंजन की बात करें 1.0 लिटर का K10B पैटरल इंजन 68 BHP की पावर 90 नंब का टॉर्क, फ्यूल एफिसेंसी 24.9 के एंपियल फीचर्स काफी शांदार मिलते हैं एडवांस इंफोटेंमेंट सिस्टम, हेलोजन हेडलाइप और स्टील वील्स इसके बाद नेक्स्ट है लग्जरी सेगमेंट में होंडा मोटर्स की प्रीमियम सदान, होंडा सिटी हाइब्रिड पावर की बात करें 126 BHP की पावर 170 Nm का टॉर्क देती है और माइलेज की बात करें तो 27.13 के एंपियल का सांदार माइलेज मिलता है होंडा सिटी हाइब्रिड के अंदर फीचर्स की बात करें आटमेटिक क्लाइमेट कंट्रॉल टच स्क्रीन इन्फो टैन्मेंट सिस्टम LED हेडलाइट और एलोई वीज जैसे फीचर्स मिलते हैं और बात करें कीमत की तो 18.89 लाग से लेकर 23.49 लाग तक इसका प्राइस जाता है नेक्स्ट है कॉम्पेक्ट SUV सेगमेंट में टाटा नेक्स ओन 7.79 लाग से स्टार्ट होती है 1.5 लिटर का टर्बो चार्ज पेट्रॉल इंजन मिलता है 119 बेच्प की पावर 170 अनम का टॉर्क मिलता है और नेक्स्ट है टोयटा मोटर्स की टोयटा अर्बन क्रूजर हाई राइडर 1.5 लिटर के के 12N पेट्रॉल इंजन के साथ 102 बेच्प की पावर 135 अनम का टॉर्क और यहाँ पर इसकी माईलेज की बात करें तो 27.97 के एंपल का सांदार माईलेज मिलता है अगर आप इसका हाईविड वेरियंट देखते हैं नेक्स्ट है मारुती सुजुकी की एक पावरफुल SUV ग्रांड विटारा और कीमत की बात करें 10.70 लाग सेस का प्राइज स्टार्ट होता है 1.5 लिटर का K15B पैटरॉल इंजन मिलता है 103BHP की पावर 138NM का टॉर्क मिलता है माईलेज आपको सेम टू सेम मिलता है अर्बन क्रूजर हाई राइडर की तरह 27.97 KMP का पीचर्ज की बात करें तो आटमेटिक क्लाइमेट कंट्रॉल टची स्क्रीन इंपोट एनमेंट सिस्टम LED हेडलाइट और एलोई वीज के शांदार आप्संस एविलेबल होते है और इसी के साथ एक शांदार आप्संस है एंट्री लेवल में ही टाटा मोटर्स की टाटा पंच कीमत की बात करें 6 लाग से ही इसका प्राइज स्टार्ट हो जाता है 1.2 लिटर का पावरफुल इंजन मिलता है 86.63 बहप की पावर मिलती है 159 अनम का टॉर्क मिलता है मैनियल आप्संस मिलते है और 366 लिटर का शांदार बूर्ट स्पेस मिलता है 37 लिटर का फ्यूल टैंक मिलता है और सेफटी की बात करें तो सेफटी में 5 स्टार रेटिंग लिए हुए शांदार लुक के साथ में टाटा पंच एविलेबल होती है बात करें इसके माईलेज की 18.8 के एमपल का माईलेज देती है पैटरॉल के अंदर और अब जल्द ही इसका CNG उपसंस भी मार्केट में एविलेबल होने वाला है जो कि एप्रोक्स 27 तक का माईलेज देने में सक्षम होगा तो ये हैं all to all गाडियां जो कि पैटरॉल विकल्प में एविलेबल होती है या फिर जिनके CNG या हाइविड उपसंस मिलते हैं और उन उपसंस में काफी शांदार माईलेज भी देती है तो अगर आप इन में से किसी भी गाड़ी को परचेज करना चाहते हैं और उसके बारे में अगर डिटेल सी कुछ जानना चाहते हैं तो हमें इंस्ट्राग्राम पर फॉलो करके डिटेली हमारे लाइब में भी शामिल हो सकते हैं मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ नमस्कार दोस्तों